वेलकम दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल पढ़ाई लिखाई पे विद मी वीरेंद्र। तो देखिए, हम आपके लिए टॉपिक लेके आए हैं। अभी क्या हुआ हाल फिलहाल में कुछ ऐसी घटना हुई है, कुछ ऐसी चीज़ें हुई हैं जिसके लिए कारण हम आपके लिए ये टॉपिक लेके आए हैं। तो देखिए, टॉपिक का नाम है India's first ever geothermal field. ठीक है, India का क्या है, फर्स्ट एवर, ठीक है, सबसे पहले बनाया जाने वाला, यानी इससे पहले ऐसी चीज़ कभी भी नहीं हुई थी, तो ऐसी कोई चीज़ होने वाली है, ठीक है, और हो चुकी है लगभग, ठीक है। तो देखिए क्या है, जियोथर्मल आप जान लीजिए, ठीक है, जियोथर्मल से रिलेटेड है, मतलब ज़मीन के अंदर जो गर्मी पाई जाती है, हीट एनर्जी पाई जाती है, उसका इस्तेमाल करना है हमको, उसका इस्तेमाल हम करने वाले हैं। तो जियोथर्मल फील्ड यानी ऐसे एरिया जहाँ पे जियोथर्मल एनर्जी, ज़मीन के नीचे बहुत ज़्यादा हीट एनर्जी, उष्मा एनर्जी जो होती है, उष्मा ऊर्जा पाई जाती है, उसके बारे में हम बात करने वाले हैं, ठीक है। तो अभी अभी क्या हुआ, ऐसा क्या हुआ भाई, हम जो इस पर बात करने मजबूर हुए हैं, द पैक्ट वाज साइन, ठीक है, between union territory administration Ladakh, ठीक है। तो देखिए, आप जैसे कि जानते हैं कि लद्दाख पहले क्या हुआ करता था, लेह लद्दाख का जो एरिया था जम्मू कश्मीर के हिस्से में आया करता, एक स्टेट हुआ करता था, लेकिन अब क्या हो गया, ये यूनियन टेरिटरी बन गया है। यूनियन टेरिटरी मतलब सेंट्रल गवर्नमेंट के अंदर आ गया है, ठीक है। तो जिस तरह से हमारा दिल्ली है, ठीक है, इसी तरह से अब क्या हो गया, लद्दाख का रीजन हो गया है। तो अब इसमें क्या है, देखिए इन्होंने एक पैक्ट साइन किया है, यानी समझौता किया है, क्या है, administration of Ladakh, Ladakh autonomous hill development council, ठीक है, ये जो है L A D, L A H D C, ठीक है, and oil and natural gas corporation, जिसका शॉर्ट फॉर्म है ओ एन जी सी। तो ये सब याद रखना है कि भाई लद्दाख सरकार के बीच, ठीक है, और ये क्या है ओ एन जी सी, ठीक है, oil and natural gas corporation के बीच एक पैक्ट साइन हुआ है, एक समझौता हुआ है, एक संधि हुई है, उसको लेकर हम इतना डिस्कस करने वाले हैं। चलिए, हुआ क्या है, इन फेज फर्स्ट उन्होंने समझौता किया, तो इन फेज फर्स्ट पहले प्रयास में वो क्या करेंगे, पहले on this pilot project one megawatt power generation, यानी पावर प्लांट लगने वाला है, पावर जनरेट होने वाली है। पहले वो क्या करेंगे, प्रोजेक्ट लगा के देखेंगे, छोटा सा प्लांट चला के देखेंगे एक मेगावाट का, कि भाई हम एनर्जी को यूटिलाइज कर पा रहे हैं कि नहीं कर पा रहे हैं, किस तरह से प्लांट वहां पे आगे सेटअप, यानी जब ये पायलट प्रोजेक्ट सफल हो जाएगा उसके बाद बड़ा प्रोजेक्ट लगाया जाता है, बड़ा प्लांट वहां पे लगाया जाता है, ठीक है। तो इस तरह से, तो देखिए क्या है, power generation capacity shall be generated and hundred percent free power shall be supply to the general public, ठीक है। यानी पायलट प्रोजेक्ट में पहले क्या होगा, फ्री बिजली सप्लाई करेंगे, वो पायलट प्रोजेक्ट होगा, कुछ समय के लिए होगा ओनली, उसको मतलब रन करा के देखें, एक तरह से आप टेस्टिंग कह सकते हैं उसको, ठीक है। द स्पोक पर्सन सेड, यानी वहां पे कहा, ऐसा कहा गया है, adding that ONGC energy centre is the implementing agency for this pilot project, और इस पायलट प्रोजेक्ट के लिए ओएनजीसी कंपनी जो है, ओएनजीसी एनर्जी है, इसको इंप्लीमेंट किया गया, इस कंपनी को ये कॉन्ट्रैक्ट दिया गया, इस कंपनी को ये ठेका दिया गया है। तो आपको ये ध्यान रखना है, ओ किसी कंपनी को ठेका दिया गया है, कॉन्ट्रैक्ट दिया गया है या उसने कॉन्ट्रैक्ट हासिल किया है कि भाई वहाँ पे जियो थर्मल फील्ड एक पाया गया है, वहाँ पे geothermal plant लगने वाला है जो कि हमारे देश का पहला प्लांट है ऐसा, ठीक है। अब देखिए इसमें और भी कुछ चीज़ें हैं, ठीक है। The Indian government ministry of new and renewable energy, M N R E इसको कहते हैं, रिन्यूएबल एनर्जी। जैसा कि आप जानते हैं हमारा देश का पूरा विश्व इस बात पे गौर कर रहा है, इस बात पे कोशिश कर रहा है इस चीज़ की कि भाई किस तरह से जो एनर्जी जनरेट की जाए वो कैसी हो, रिन्यूएबल एनर्जी हो, मतलब कि जैसे कोयला होता है ये रिन्यूएबल नहीं है, यानी दोबारा दोबारा उसको यूज़ नहीं कर सकते हैं, ठीक है। तो ऐसी एनर्जी जो रिन्यूएबल हो, बार बार यूज की जा सके, उस एनर्जी का इस्तेमाल करके हम एनर्जी प्रोड्यूस करेंगे तो पॉल्यूशन भी नहीं होगा और बार बार उस एनर्जी का यूटिलाइज कर सकते हैं, ठीक है। तो ये छः जून की बात है, छः जून को रिलीज किया गया था एक ड्राफ्ट, ठीक है, draft Indian geothermal energy development framework. तो ये ड्राफ्ट किया गया था कब, छह जून को, ठीक है। Seeking comments from all stakeholders by ten June, और 10 जून तक ये क्या हुआ था, स्टेक होल्डर से इसके बारे में थोड़े कमेंट्स मांगे गए थे, ठीक है। ऐसा कुछ बैकग्राउंड में ये सब चीज़ें चल रही थी। अब देखिए क्या हुआ अभी हाल फिलहाल, the geothermal policy envisages, तो geothermal पॉलिसी यानी हमारे देश का geothermal पॉलिसी क्या है, वो जियोथर्मल के क्षेत्र में कैसे आगे बढ़ना चाहता है। तो हर देश का, हर स्टेट का, हर राष्ट्र का एक ये निर्णय होता है कि भाई हम इस तरीके से, मतलब एक प्लान होता है कह सकते हैं, एनविसाजेस मतलब वो प्रदर्शित करता है उन चीज़ों का, मुखौटा होता है कि भाई हाँ ऐसा ऐसा कुछ हम करने वाले हैं, ठीक है। अब ऐसा क्यों करने वाले हैं कि भाई ये India's long term energy supply है, ठीक है, ये पॉलिसी में आता है लॉन्ग टर्म, यानी देखो भाई पेट्रोल है, कोयला है, एक दिन खत्म हो, हो जाना है सब सारी चीज़ें, ठीक है। तो नए नए एनर्जी के क्षेत्र खोजे जा रहे हैं किस तरह से एनर्जी को प्रोड्यूस किया जाए, ठीक है। तो इसमें कहा गया है national green house gas emission, यानी इससे क्या होगा, ग्रीन हाउस जो होती हैं उनके प्रोडक्शन में भी, उत्सर्जन में भी कमी आएंगी, यानी जियोथर्मल एनर्जी जो होगी ये पूर्ण रूप से कार्बन फ्री होगी, एनवायरनमेंट को कोई भी पॉल्यूशन नहीं पहुंचाने वाली है। और साथ में वर्ड का इस्तेमाल किया गया है सस्टेनेबल डेवलपमेंट, ठीक है। क्या यूज किया गया, डेवलपिंग ए सस्टेनेबल, ठीक है। सस्टेनेबल का मतलब आप जान लीजिए ऐसा कोई कार्य जब हम करते हैं जिससे ना तो हमें कोई नुकसान हो, ना ही हमारी आने वाली जनरेशन को बहुत ज़्यादा उसके नुकसान उठाने पड़े, तो इसको कहते हैं सस्टेनेबल। सेफ है, सिक्योर है, socially and environmentally safe secure ये है, ठीक है। तो देखिए अब क्या होगा, करने क्या वाले हैं हम यहाँ पे, तो देखिए क्या है, सस्टेनेबल डेवलपमेंट के बारे में बात हो रही है जिसका मीनिंग आपको समझ में आ गया। अब देखिए क्या, लगभग 1000 मेगावाट जियोथर्मल एनर्जी कैपेसिटी यहाँ पे ऑब्जर्व की गई है। कितनी, कि भाई यहाँ पे इस एरिया में लद्दाख का जो रीजन है यहाँ पे 1000 मेगावाट जियोथर्मल एनर्जी प्रोड्यूस करने की क्षमता यहाँ पे उपलब्ध है, ऐसा खोजा गया है, ऐसा माना गया है, ठीक।
हाँ, उसके बाद क्या करना है, 2022 तक, उसके बाद ये है 1000 मेगावाट, उसके बाद 10000 मेगावाट बाई 2030, यानी हम कोशिश करेंगे कि भाई 1000 मेगावाट ये जो एनर्जी है इसको 2022 तक यूटिलाइज करने की हम कोशिश करेंगे। उसके बाद इसको एक्सपेंड करके बढ़ा करके हम 10000 मेगावाट करने की कोशिश करेंगे, ये हमारी ड्राफ्ट पॉलिसी कहती है। अब देखिए, ये आपको समझ में आया कि भाई देश में पहला geothermal field, geothermal plant लगने जा रहा है, ठीक है। अब हमारा इंटरेस्ट क्या है भाई, ओएनजीसी ये कंपनी लगा रही, ओएनजीसी यूज करना है, तो ये शब्द आपके लिए इंपॉर्टेंट होता है। किस राज्य में है, तो ये भाई लद्दाख में है, ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है। ओएनजीसी कंपनी का नाम आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। उसके बाद देखिए अब क्या करने वाले हैं, <clears throat> तो देखो the total installed capacity for global geothermal power generation, यानी पूरे विश्व की विश्व की बात करें, संपूर्ण विश्व की बात करें, तो ये जो कैपेसिटी अभी लगभग 12.8 गीगावाट इतनी है, 12.8 गीगावाट, ठीक है, टिल 2014, 2014 तक की बात करें, अब तो ये बढ़ चुकी है हालांकि, ठीक है। और टॉप फाइव कंट्रीज कौन कौन से हैं भाई power generation, geothermal power generation में जो टॉप फाइव कंट्री है वो कौन कौन से हैं, यूएस यानी कि अमेरिका, फिलीपींस, इंडोनेशिया और आपका मैक्सिको एंड न्यूजीलैंड। ये जो पांच देश हैं ये सबसे ज़्यादा इस एनर्जी का इस्तेमाल करते हैं। अब ये देखिए भाई, धरती के अंदर ये हीट एनर्जी आई कहाँ से, कहाँ से आ रही है एनर्जी, तो ये एनर्जी के बारे में भी हम जान लेते हैं, ठीक है। तो आपके लिए ये पॉइंट इंपॉर्टेंट है कि जियोथर्मल एनर्जी जो होती है, क्या वो रिन्यूएबल एनर्जी है, क्या वो कार्बन फ्री एनर्जी है, तो बिल्कुल यस, ये geothermal energy carbon free energy है, कोई पॉल्यूशन नहीं करती है, इन्वायरमेंट फ्रेंडली है, ठीक है। तो देखिए जैसा हम देख पा रहे हैं आपके यहाँ एक अर्थ का फोटो बना हुआ ये, ठीक है। तो देखिए क्या है, ये अर्थ की सरफेस पे जहाँ पे हम रहते हैं, पेड़ पौधे हैं जी, जल वगैरह पाया जाता है, तो ये सरफेस है, ठीक है। यानी इसको उसके नीचे क्या होता है, क्रस्ट, यानी उससे जस्ट नीचे का एरिया क्रस्ट कहलाता है, फिर मेंटल कहलाता है, उसके अंदर का और नीचे गहराई में जाए तो आउटर कोर कहलाता है, और सबसे अंदर जाए तो इनर कोर, यानी ये धरती की, हमारी पृथ्वी की स्ट्रक्चर है। इस तरह से देखिए, अब जैसे जैसे धरती के अंदर जाते हैं, ठीक है, तो उसमें क्या होता है, सबसे पहले देख लीजिए क्रस्ट है जो ऊपर का भाग दिखाया गया है, देखिए ये क्या है, ठीक है, ये क्या है, लगभग 30 किलोमीटर की रेंज होती है, रॉकी होती है, पहाड़ होती है, कंकड़ होती है, मिट्टी होती है, ये सब चीज़ें यहाँ पे पाई जाती हैं। उसके बाद जैसे जैसे नीचे जाते हैं आप देख रहे हैं येलो कलर, उसके बाद रेड कलर और बहुत ज़्यादा, और इनर कोर, ये देखिए इस तरह से। और मैंने यहाँ पे क्या दिखाया आपको, टेम्परेचर का वेरिएशन, और साथ ही साथ ये क्या देखिए, ये भी आपको दिखाई दे रहा है कि भाई यहाँ पे मैग्नीशियम, एफ यानी आयरन, एल्यूमिनियम, सिलिका, ऑक्सीजन वगैरह पाई जाती हैं। और जैसे जैसे आप नीचे जा रहे हैं एफ ई, ठीक है, आयरन, ठीक है, एस, सल्फर, ये सारी चीज़ें। और ये क्या होता है, सॉलिड एफ ई, बहुत ज़्यादा सॉलिड होती है, यानी मेटल की बनी होती है अंदर की जो है हमारी धरती। और देखिए किस तरह से टेम्परेचर चला जा रहा है, लगभग 4300 डिग्री सेंटीग्रेड के आसपास, और कितना है, लगभग 5200 किलोमीटर अंदर जाने के बाद ऐसा हो जाता है। तो ये देखिए लगभग आप सीधे सीधे देख पा रहे हैं, लगभग टेम्परेचर 4300 यानी 5000 डिग्री सेंटीग्रेड के आसपास टच कर जाता है इस चीज को।
ठीक है। अब इससे क्या होगा भाई, फ़ायदे क्या होंगे? ये जो एनर्जी है धरती के अंदर इतनी आग जो भरी पड़ी है, इतनी एनर्जी है, हीट एनर्जी है, उसका इस्तेमाल हम कैसे करें, उस एनर्जी का इस्तेमाल इलेक्ट्रिसिटी जनरेशन के लिए किस तरह से किया जाए। और साथ में कुछ और चीज़ें भी करते कर सकते हैं, हॉट स्विमिंग पूल्स, यानी जो नदी तालाब होते हैं, गर्म जल की नदियाँ तालाब ये सब बना पाए तो उसको हॉट स्विमिंग पूल कह सकते हैं। और ये टूरिस्ट के लिए भी बहुत अच्छा काम कर सकता है, टूरिस्ट प्लेसेस बन सकते हैं, ठीक है। और जैसा हमारे देश में चली रहा है कि वोकल फॉर लोकल होना चाहिए, making Ladakh is self sustainable, यानी लद्दाख अपने पैरों पर खड़ा हो सके, अपने सारे खर्चे पानी खुद उठा सके, तो इस दिशा में भी कदम एक बढ़ जाएगा, ठीक है। लद्दाख रीजन के लिए, टूरिस्ट के लिए भी बहुत अच्छा रीजन बन सकता है। In its quest to increase its renewable energy portfolio, India propose to harness दस हज़ार मेगावाट, यानी India ने कोशिश की है कि भाई हम दस हज़ार मेगावाट एनर्जी का यूज करेंगे, जो कि लगभग होती है टेन गीगावाट के आसपास, ठीक है, टोटल ऑफ टेन गीगावाट। अब देखिए इसमें क्या होता है, ऑफ geothermal एनर्जी बाय 2030 तक, और कब तक लक्ष्य रखा गया तो 2030 तक। तो ये भी पॉइंट आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है, कब तक लक्ष्य रखा गया 2030 तक, ठीक है। अब देखो इसमें क्या होगा भाई, हमारा देश ये काम पहले करने पहली बार कर रहा है, तो हमें क्या होता है भाई, जो लोग पहले से काम कर चुके हैं, जियोथर्मल एनर्जी का यूज कर रहे हैं, तो भाई उन देशों की मदद लेने में हमें कोई भी नुकसान नहीं होना चाहिए, कोई भी हर्ज नहीं लेना होना चाहिए, ठीक है। तो उनसे कोलाबरेशन यानी उनका सहयोग लेकर हम ये काम आगे बढ़ा सकते हैं, ठीक है। तो किन किन से ले सकते हैं भाई, यूएस, फिलीपींस, ठीक है, मैक्सिको, न्यूजीलैंड, इन लोगों का सहयोग, इन देशों का सहयोग हम ले सकते हैं यहाँ पे। अब देखिए क्या है, ये एनर्जी जो अंदर है तो भाई एनर्जी बाहर कैसे आएगी, किस तरह से बाहर आ पाएगी। तो देखो क्या होता है, जिस तरह से हम घरों की दीवारें बनाते हैं, ठीक है, तो दीवारें बनाते हैं एक ईंट के ऊपर दूसरी ईंट, एक ईंट के साइड में दूसरी ईंटें रखते हैं, उस तरह से दीवारें बनाई जाती हैं। तो उसमें क्या होता है, कभी कभी कुछ क्रैक्स वगैरह रह जाते हैं, क्रैक पड़ जाते हैं दीवार में, दरारें आ जाती हैं। तो ऐसी हमारी जो धरती है उसकी जो सरफेस है उस पर भी क्रैक्स पड़े हुए हैं, जिसको हम कहते हैं फॉल्ट लाइन, ठीक है। तो ये कुछ फॉल्ट लाइन मैंने यहाँ पे बनाई हुई है, दिखाई दे रही है आपको। तो हमारी धरती की जो फॉल्ट लाइन है या टेक्टिक्स लाइन, इसको टेक्टोनिक प्लेट इसको कहते हैं। तो ये देखो ऐसे होके जाती है, कुछ बहुत सारी दिखाई गई है। फिलहाल हम India की बात करते हो, देखो ये India में आपको दिखाई दे रहा है, तो India का टॉप पोर्शन जो लद्दाख रीजन से होके गुजरता है, ठीक है। ये कौन से रीजन से, तो ये देखिए आप लद्दाख रीजन, ये बीच में जो पड़ता है प्लेट जो गुजर रही है, एरिया जो गुजर रहा है, तो ये लद्दाख रीजन से होके गुजरता है। तो यानी जहाँ पे क्रैक्स होंगे, प्लेट्स एक एक से दूसरी जगह खिसकती हैं, तो वहीं ज़्यादा चांस होते हैं कि अंदर की हीट एनर्जी बाहर आ पाएगी, इसलिए लद्दाख रीजन में जियोथर्मल फील्ड पाया जा रहा है। तो ये पॉइंट भी आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है। अब देखिए भाई, ज़मीन की एनर्जी, हीट एनर्जी का इस्तेमाल हम किस तरह से करने वाले हैं, तो देखो करेंगे क्या, अब हम करने क्या वाले हैं। देखो भाई, ये है हमारा प्लांट, ये चिमनी है, आप दिखाई दे रहा है, बहुत ही नॉर्मल सी एक चीज़ दिखाई गई है। तो सबसे पहले आप जान लीजिए, ये आपको दिखाई दे रही है टरबाइन, ठीक है। ये जो पोर्शन दिखाई दे रहा है इतना टरबाइन, तो टरबाइन में क्या होता है, एक व्हील होता है, एक पहिया होता है जिस पे ब्लेड लगे जाते हैं। जैसे पंखे होते हैं ना हमारे फर्राटे वाले फ़ैन होते हैं या और भी पंखे होते हैं, तो उन पर ब्लेड लगे होते हैं। जैसे उन ब्लेड्स पे हाई प्रेशर से, हाई टेम्परेचर से स्टीम भाप आके टकराती है, तो ये क्या करते हैं, ब्लेड रोटेट करते हैं। ब्लेड रोटेट करते हैं तो इनसे देखो ये दिखाई दे रहा है आपको, ये शाफ्ट जुड़ी हुई है। ये क्या जुड़ी हुई है यहाँ पे, शाफ्ट जुड़ी है। तो जैसे ब्लेड रोटेट करते हैं तो ये शाफ्ट भी रोटेट करने लगती है, शाफ्ट रोटेट करती है तो इसको जोड़ देते हैं जनरेटर से, ठीक है। जैसे हम क्या कहते हैं, हैंडल मारते हैं जनरेटर में स्टार्ट हो जाता है तो रन कर रोटेट करने लगता है। तो जैसे जनरेटर डायनेमो जिसको बोला जाता है उसको रोटेट कराते हैं, ठीक है, तो इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस होती है। इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस होती है तो वायर के माध्यम से वो जगह जगह प्लांट में, लोगों के घर में बिजली सप्लाई हो सकती है। यानी कुल मिला के इसको टरबाइन को घुमाना जरूरी है। टरबाइन को घुमाना है तो भाप का बहुत ही ज़्यादा प्रेशर, दबाव होना चाहिए और हीट एनर्जी होनी चाहिए, ठीक है, काइनेटिक एनर्जी अच्छी खासी होनी चाहिए। तो यानी आपको स्टीम चाहिए, भाप चाहिए, जो कि जिसका प्रेशर ज़्यादा हो और हाई एनर्जी से जाके इन ब्लेड्स पे जाके टकरा सके। तो हमें स्टीम चाहिए कुल मिला के इसको घुमाने के लिए। तो अब हम क्या करने वाले हैं, देखिए हम क्या करेंगे भाई, देखो यहाँ पे एक हीट एक्सचेंजर लगा है जो उष्मा का स्थानांतरण करता है एक जगह से दूसरी जगह। अब स्टीम चाहिए तो स्टीम कहाँ से आएगी भाई, जमीन के अंदर क्या है, जमीन के अंदर हीट एनर्जी है, ठीक है, जमीन के अंदर क्या है, हीट एनर्जी है। अब हीट एनर्जी है जमीन के अंदर, तो हम क्या करने वाले हैं, देखो यहाँ की जो हीट एनर्जी है हम क्या करेंगे, पहले इस जमीन के अंदर हम क्या पहुंचाएंगे, पानी पहुंचाएंगे। ठंडा ठंडा पानी जो कि जमीन की सतह पर पाया जाता है, उस पानी को जमीन के अंदर पहुंचाएगा। तो देखो यहाँ पे इंजेक्शन ऑफ वेल लिखा है जहाँ पे, ठीक है, जमीन के अंदर पानी पानी पहुंचाएंगे और जैसे ये जमीन के अंदर का ये पानी जो ऊपर से जा रहा है, जैसे ही गरम गरम जियोथर्मल रिजर्वायर के संपर्क में, रिजर्वायर मतलब स्टोरेज एक सोर्स होता है वहाँ पे, तो यहाँ पे टेम्परेचर बहुत ज़्यादा है, तो जैसे ये ठंडा ठंडा पानी इसके संपर्क में आएगा तो वो क्या हो जाएगा, वो बन जाएगा उष्मा में कन्वर्ट हो जाएगा। किस में कन्वर्ट हो जाएगा, उष्मा में, ठीक है, उष्मा सॉरी उष्मा मिलेगी उसको तो किस में, भाप में कन्वर्ट हो जाएगा, स्टीम में कन्वर्ट हो जाएगा। और इसको कहते हैं प्रोडक्शन वेल, यानी प्रोडक्शन वेल यहाँ से स्टीम प्रोड्यूस होने लगेगी, ठीक, स्टीम प्रोड्यूस होने लगेगी तो हम क्या करेंगे भाई, इस स्टीम भाप की स्टीम एनर्जी, भाप जो है जब ये यहाँ से आएगी तो भाप रहेगी गर्म, बहुत ही ज़्यादा हॉट रहेगी, गर्म रहेगी, ठीक है। तो हम क्या करेंगे भाई, उसके बाद यहाँ पे जो स्टीम को लेके आएंगे, यहाँ पे स्टीम को लाके टरबाइन से टकरा देंगे, यहाँ पे ब्लेड से आगे टकराएगी तो ये रोटर घूमने लगेगा, टरबाइन रोटेट करेगी, यानी कि हीट एनर्जी को, उष्मा एनर्जी को मैकेनिकल यांत्रिक ऊर्जा में परिवर्तित कर देती है। तो आपको ये भी ध्यान रखना है, तो जियोथर्मल एनर्जी में कैसे इस्तेमाल करते हैं, पहले उष्मा एनर्जी को, हीट एनर्जी को किसमें, मैकेनिकल एनर्जी में कन्वर्ट करते हैं, मैकेनिकल एनर्जी को फिर इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट किया जाता है। तो इस तरह से हम क्या करते हैं, जियोथर्मल एनर्जी का उपयोग कर पाते हैं। और ये भी जान लीजिए, इससे कोई भी पॉल्यूशन नहीं होता है, ठीक है, जमीन से हमें जो free of cost heat energy मिल रही है, फ्री ऑफ कॉस्ट मिल रही है, हमको ये एपरेटस सेटअप करने में ही जितना पैसा खर्च करना पड़ रहा है बस उतना ही करना पड़ रहा है, बाकी आपको जमीन से लगाने ये हीट एनर्जी मिल रही है उसके लिए कोई भी heat energy free of cost आपको मिल रही है। तो ये देखिए, अब फिर एक बार रिवीजन कर लेते हैं, हमारे लिए इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या है। तो भारत का पहला geothermal plant लगने जा रहा है कहाँ पे? लद्दाख में। कौन सी कंपनी करने जा रही है? ओएनजीसी। ठीक है, भारत का ये पहला होगा। लद्दाख में क्यों पाया जाता है? क्योंकि टेक्टोनिक प्लेट जो होती हैं, भूपर्पटी में जो प्लेट्स होती हैं, क्रैक्स होते हैं, दरारें होती हैं, वो कहाँ पाई जाती हैं? लद्दाख में पाई जाती हैं। और ये क्या करती है? जियोथर्मल एनर्जी में हीट एनर्जी को पहले मैकेनिकल एनर्जी में, मैकेनिकल एनर्जी को इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट करते हैं। तो ये आपके लिए इंपॉर्टेंट पॉइंट हो सकता है आने वाले एग्जाम में। तो और भी इंटरेस्टिंग वीडियो देखने के लिए देखते रहिए हमारा चैनल पढ़ाई लिखाई। धन्यवाद।